सभी भैयों का नमस्कार, राम राम, जय गौ माता, जय हिंद। मैं Jamal dairy farm से sundrel dhaamnod Jila Dhaar Madhya Pradesh. तो मैं आपको इसी वीडियो में मेरा थोड़ा डेयरी का पूरा वीडियो आपको बताऊंगा। और ये फर्स्ट लैक्टेशन जो बालदांत बछड़ी अपने डेयरी फार्म पे जो अवेलेबल हुई थी, तो ये बिना वीडियो अपलोड किए हुए अपने पास में पाँच सात किलोमीटर बबन जी पाटीदार है, उन्होंने परचेज़ की है और sale हो गई है। sale का रवानगी का वीडियो डाल रहा हूँ। इसी वीडियो में मैं आपको मेरी अच्छी खासी पाँच सात गाय भी और अपना एक बुल तैयार कर रहा हूँ वो भी बताऊँगा। बहुत ही अच्छी शानदार, अगर किसी भाई को इसमें की अगर क्वालिटी, इसमें की अगर बछड़ियाँ चाहिए तो अवेलेबल हो जाएंगी और मिल भी जाएंगी। ऑनलाइन सुविधा भी है। और जो भी भाई अपना चैनल पहली बार देख रहा है उसे रिक्वेस्ट करता हूँ चैनल की सदस्यता ज़रूर लें, बेल आइकन बटन दबाएँ ताकि आने वाला हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। इसके साथ साथ में मैं बताना चाहूँगा अपने डेयरी फार्म पे आज की तारीख में कम से कम 25 से 30 गाय अवेलेबल है। किसी भाई को चाहिए तो फीमेल काफ वाली भी है, मेल काफ वाली भी है और प्रेग्नेंट भी है। शानदार अच्छी अच्छी गाय माता अवेलेबल है, sale के लिए रेडी है। और ये जो स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रही है फर्स्ट लैक्टेशन, और सिर्फ मैं दिखाना चाहता था अपने डेयरी फार्म पे कैसी गाय माता अवेलेबल होती है। बहुत ही शानदार ये अच्छी क्वालिटी वाली हंड्रेड परसेंट गिर गल कमल नाभि साइज़ फर्स्ट लैक्टेशन में जो इसने हाइट बॉडी बनाया है बहुत ही एक शानदार बनाया है। और शायद ही आपने किसी भाई के चैनल पे ऐसी अदंत बछिया देखी होगी जो कम से कम चौबीस पच्चीस महीने में ये वाला बॉडी स्ट्रक्चर और हाइट लंबाई बनाया होगा। शानदार अच्छी क्वालिटी वाली गाय माता है। और इसमें की गाय माता किसी भाई को चाहिए तो दिए गए टाइटल नंबर पे कॉल करें। बहुत ही अच्छी शानदार गाय माता है। आज ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ मैं चौदह चौदह सात दो हज़ार इक्कीस, चौदह तारीख सातवां महीना दो हज़ार इक्कीस का ये वीडियो है। बहुत ही अच्छी शानदार क्वालिटी वाली गाय माता। अब इसको लोड कर रहे हैं गाड़ी में, पास में जाएगी। बबन जी पाटीदार हैं, उन्होंने अपने से sale करी है और उनके साथ में अजय भैया भी आए थे, अजय भाई पाटीदार, और उनके लिए भी एक गाय इसमें की एक फीमेल और मंगवा। तो आप देख रहे हैं इसको लोड कर दी है। बहुत ही शानदार अच्छी चौदह पंद्रह महीने की फीमेल थी और बालदान थी। ये गाड़ी नंबर है, ये अपना जो रात दिन अपनी गाय में चलता है। इसके साथ में ये अपने पास फीमेल भी है, किसी भाई को चाहिए तो sale के लिए रेडी है। और मैं आपको सारी गायें या थोड़ी थोड़ी दिखाना चाहूँगा, वीडियो लंबा हो जाएगा। sale के लिए फीमेल है। इसके बाद में थर्ड लैक्टेशन है, बहुत अच्छी शानदार गाय माता है, सत्रह से अट्ठारह लीटर मिल्क कैपेसिटी वाली।
ये अपना बुल है डेयरी का जो अपन इसको तैयार कर रहे हैं। बहुत ही शानदार, इसकी माँ भी दिखाऊंगा, बहुत ही प्यारा प्यारा बुल है, बहुत ही शानदार। इसकी माँ ने फर्स्ट लैक्टेशन में भी पर डे पंद्रह से सोलह लीटर मिल्किंग दिया था, अभी भी दे रही है वो तो। और इसको मैं बुल को ही पिला रहा हूँ अभी तो। इसके बाद में ये आपको मैं दिखा रहा हूँ, बहुत अच्छी शानदार है, सेकंड लैक्टेशन में है, बहुत ही प्यारी गाय माता है, अच्छी खासी गाय माता मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को पूरा वॉच करें। गल कम्बल, बॉडी स्ट्रक्चर, नाभि का साइज़ बहुत ही शानदार है। ये भी गाय माता प्रेग्नेंट है, बहुत अच्छी शानदार है। इनमें से कोई गाय माता समझ में आए तो मुझे स्क्रीनशॉट डालें और उनमें आपको प्राइस और सारा डिटेल्स बता दूंगा, जो भी समझ में आए इनमें से। ये तीसरे नंबर पे गाय माता है और ये भी डिलीवरी होगा, ये फीमेल काफ वाली है। इसके बाद में ये भी प्रेग्नेंट है गाय माता, इसका सॉरी डिलीवरी हो गया है, मेल काफ है। ये मेल काफ वाली गाय माता है, बहुत ही शानदार अच्छी। और ये इसके आगे मेल काफ है। इसके बाद में कांकरेज नस्ल की गाय माता बताऊंगा, बहुत ही प्यारी। अपने पास छोटी बच्ची आई थी, ये कांकरेज नस्ल की है, बहुत ही प्यारी गाय माता है। किसी भाई को चाहिए तो इसके लिए भी कॉल करें मुझे, बिल्कुल सेल के लिए रेडी है। ये अभी आठ महीने की प्रेग्नेंट है, बहुत ही हैवी पुट्ठे वाली। ये अपने बुल की माँ है जो फर्स्ट लैक्टेशन में इसने चौदह लीटर दिया था, फर्स्ट लैक्टेशन में चौदह लीटर मिल्किंग दिया था। ये अपने बुल जो तैयार कर रहा हूँ, राजू नाम है उसका, राजू की माँ है। ताकि अभी भी ये टाइम का साढ़े चार पाँच लीटर दे रही है, ताकि प्रेग्नेंट है, ढाई से तीन महीने की प्रेग्नेंट भी है और पाँच लीटर अभी भी दूध पी रहा है ये बच्चा। ये आप देख सकते हैं, किसी भाई को बुल चाहिए या ये माँ भी अब सेल के लिए भी रेडी है, हम इसको सेल भी कर देंगे। बाकी कम बजट वालों के लिए प्लीज़ ये गाय माता नहीं है, क्योंकि इसने फर्स्ट लैक्टेशन में चौदह से पंद्रह लीटर दूध दिया था। Jamal dairy farm की ओर से सभी भाइयों को राम राम, जय गौ माता, जय गोपाल।